नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं नए साल का स्पेशल शो ब्लास्टिंग 2020। बात करेंगे आज तुला राशि की। 2020 आपके लिए, तुला राशि वालों के लिए कैसा बीतने जा रहा है। तुला राशि वालों का स्वामी शुक्र उस दौरान जब नया साल लगेगा, जब 1 जनवरी 2020 का सूर्योदय होगा, तो उस दौरान तुला राशि का स्वामी शुक्र की स्थिति के आधार पर यह फलित हम बताने जा रहे हैं। तुला लग्न वाले भी इसको टैली कर लेंगे और तुला राशि वाले तो टैली कर ही रहे हैं। तो तुला लग्न और तुला राशि दोनों के लिए ये जानकारी हम आपके लिए लेकर के आए हैं और बहुत यूनिक अंदाज में लेकर आए हैं, बहुत प्यार से लेके आए हैं, बहुत मोहब्बत से लेके आए। खूब समझिएगा, जानिएगा। सबसे पहले बताते हैं जनवरी महीना तुला राशि वालों के लिए हर क्षेत्र के निमित्त कैसा जाने वाला है। सबसे पहले शिक्षा। तुला राशि की शिक्षा के मामले में कुछ अवसर हाथ से निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं, कुछ अवसर अचानक से रुकते दिखाई देंगे। दिनांक 10 से लेकर के 16 के बीच में शिक्षा क्षेत्र में प्रॉब्लम आ सकती है। तुला राशि वालों के लिए चंचलता भारी पड़ेगा। ओवर स्मार्टनेस भी कुछ समस्या पैदा कर सकता है। व्यापार, बिजनेस जनवरी महीने में बहुत अच्छा रहेगा। परेशानियों से बाहर निकलेंगे, दिक्कतें दूर हो जाएंगी। हो सकता है कि कोई दोस्त बहुत अच्छे से निवेश कर दे, निवेशकों का लाभ मिलेगा, धन की स्थिति अच्छी रहेगी, रुके कार्य आपके बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए जनवरी महीना तुला राशि बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। हो सकता है कि प्राइवेट सेक्टर में मानसिक अशांति मिले, मन से आप चंचलता प्राप्त करें, परेशानी बढ़ जाए। लेकिन <clears throat> गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति दिनांक 6 से लेकर के 22 के बीच में आउट ऑफ टर्न प्रमोशन की है। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ बहुत बड़ी उपलब्धियां अर्जित कर सकते हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ बहुत बड़ी सीख आपको मिल सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर में कोई बॉस बहुत प्रसन्नता के साथ आपको नई जिम्मेदारी दे सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर के बाद दाम्पत्य जीवन देखें तो जनवरी महीना में तुला राशि के अनुसार मंगल सप्तमेश होकर के द्वितीयस्थ सुग्रही रहेगा तो अच्छा चलेगा। थोड़ा सा वाणी से एक दूसरे के साथ विवाद की स्थिति शुरुआत में होगी। 1 जनवरी से लेकर 18 जनवरी के बीच में पहला हाफ थोड़ा सा जाएगा टफ, लेकिन दोपहर बाद मतलब लेटर ऑन बाद वाला जो समय है 18-20 के बाद का जो समय है दाम्पत्य जीवन के लिहाज से अच्छा रहेगा। जनवरी महीना लव लाइफ, यहां पर कुछ विसंगतियां टफ सिचुएशन ला रही हैं, बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। लव लाइफ में उलझने बढ़ सकती हैं। लव लाइफ में कोई नया आपके जीवन में प्रवेश कर सकता है। लव लाइफ की स्थिति कुछ ऐसी भी आ सकती है जो आपको आंतरिक रूप से कष्ट प्रदान करे।
उलझे उलझे रहेंगे, ऐसे कर लें, ऐसे कर लें, ये हो जाए, ऐसा हो जाए, इसी में परेशान रहेंगे और लव लाइफ उलझती हुई चली जाएगी। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आंख, चश्मे का नंबर बढ़ेगा, द्वितीयस्थ मंगल है, दवाओं पे खर्च बढ़ेगा, कोई चिक-, शल्य चिकित्सा, सर्जरी आदि की नौबत आ सकती है। तुला राशि की प्रेग्नेंट लेडीज जो डिलीवरी होगी जिनकी जनवरी महीने में, वो बिना ऑपरेशन के संभव नहीं लग रही है। फिलहाल खान पान पर ध्यान दें, डॉक्टर्स की सलाह लेती रहें। उपाय हम बताएंगे लास्ट में। फरवरी महीने की चर्चा कर लेते हैं। फरवरी महीना 1 फरवरी 2020 तुला राशि, मकर लग्न का उदय रहेगा, जो कि आपके चौथे भाव का लग्न होता है। तुला लग्न तुला राशि से देखा जाए। कुंभ राशि में बुध शुक्र रहेंगे, चंद्रमा मेष राशि में कन्या 6 डिग्री का और राहु मिथुन राशि में 14 डिग्री का, मंगल 25 डिग्री के वृश्चिक राशि में, बृहस्पति और केतु धनु राशि में विद्यमान रहेंगे। चंद्रमा अश्विनी नक्षत्र के द्वितीय चरण में, केतु की नक्षत्र में रहेंगे चंद्रमा। ये सारी स्थितियां आपके लिए बहुत पॉजिटिव हैं, इसमें कहीं से कोई मानसिक अशांति नहीं आएगी, पढ़ाई में मन लगेगा। 22, 26 और 30 जनवरी के बीच में, फरवरी के बीच में देखिएगा, माफ कीजिएगा, 22 और 26 और 28, ये तीन तारीखें पढ़ाई को लेकर के डिस्टर्ब करने वाली होंगी। कोई पुरानी बात एकदम से निकल आएगी। लव अफेयर के मैटर प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, उस पर आपको ध्यान देना होगा। अब देखिए, अगर बात कर लें दाम्पत्य जीवन का तो बताऊंगा मैं अभी, थोड़ा सा इंतजार करें फरवरी महीने में, आपको चिंता हो रही होगी, मुझे पता है कुछ चीज़ें बहुत उलझने वाली हैं, लेकिन व्यापार बहुत अच्छा चलेगा। बिजनेस में कुछ बहुत सकारात्मक ऊर्जा आ जाएगी, बिजनेस एकदम से आपका चल निकलेगा। व्यापारिक दृष्टिकोण से रुके कार्य आपके बन जाएंगे, बिजनेस में पुरानी समस्याओं से बाहर आएंगे, व्यापार जबरदस्त उछाल लेने वाला है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए आशंकाओं के बीच में बॉस के साथ विवाद 15 से 20 के बीच में होगा, नौकरी हाथ से जा सकती है। फरवरी महीना तुला राशि, ध्यान दीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर वालों को संभालना होगा, अपनी वाणी पर अंकुश लगाना होगा। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए प्रमोशन 10, 14, 26 और ट्रांसफर 18, 22 के बीच में। दाम्पत्य जीवन अद्भुत है, रंग बिरंगे पुष्प बिखरे रहेंगे जिनको लेकर के आप बहुत आगे निकलने जा रहे हैं। फरवरी महीना लव लाइफ तुला राशि 2020, टफ सिचुएशन है, डेट पर जाना कैंसिल करिएगा, कोई अपना ही चीट कर सकता है, धोखा दे सकता है।
दोस्तों से ज्यादा अपनी लव स्टोरी शेयर ना करिएगा। हाँ, सत्रह को कोई प्रपोज करे तो सोच समझ लीजिएगा। बाईस चौबीस के बीच में कोई प्रपोज करे तो पतम, कदम बढ़ा सकते हैं। लव लाइफ के बाद स्वास्थ्य के मामले में आंख की दिक्कत हो सकती है थोड़ी सी, और पेट की समस्या यहाँ रहेगी। मंगल यद्यपि के पच्चीस डिग्री के हैं, बृहस्पति के तो साथ हैं तो लीवर पेशेंट्स के लिए समय अनुकूल नहीं रहेगा। बात करेंगे बाकी चीज़ों के बारे में, पहले बात कर लेते हैं मार्च महीना तुला राशि। मार्च के लिए समय बहुत अनुकूल रहेगा। मार्च महीना तुला के लिए शिक्षा क्षेत्र में अनुकूलता ले आएगा। क्यों? क्योंकि चंद्रमा कृतिका नक्षत्र के प्रथम चरण सूर्य के नक्षत्र में है और सूर्य तुला राशि वालों के लिए पंचम से सप्तम होते हैं। तुला राशि के लिए पंचम से सप्तम सूर्य होते हैं, तो सूर्य की महादशा में सूर्योदय निश्चित रूप से आपकी शिक्षा के लिए अच्छा है। मार्च महीना तुला राशि व्यापार, यहां पर मुश्किलें आएंगी, रुपए पैसे फंस सकते हैं, धन की स्थिति डामाडोल रहेगी, पैसे को लेकर के चिंता रहेगी, पैसा आपका उलझ सकता है। व्यापार की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी लास्ट में, जब विदेश से कुछ अवसर आएगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए आपका प्रभुता बढ़ जाएगा। दिनांक पांच, दिनांक सात मार्च, दिनांक सोलह मार्च, दिनांक बाईस मार्च, हो सकता है कि किसी इंटरव्यू में सफलता एकदम से चल कर आए, दोस्त मददगार साबित होंगे। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए आउट ऑफ टर्न प्रमोशन मिलेगा। कुछ स्थिति गड़बड़ होगी जो बहुत सीनियर पोस्ट पे होंगे उनके लिए आपके कई फैसले उल्टे पड़ सकते हैं, कोई एकदम से करीब आकर के चीट कर सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, मैरिड लाइफ में कोई समस्या नहीं आएगी। मैरिड लाइफ में कुछ बड़ी उपलब्धि मिलने जा रही है, जैसे पुरानी समस्या का समाधान निकल आएगा, संतान का सुख मिलेगा, दाम्पत्य जीवन बम बम रहेगा। दिनांक 20, दिनांक 24 को कहीं घूमने टहलने जा सकते हैं। लव लाइफ के मामले में देखा जाए तो सामने आ जाएगा, आप किससे क्या करते हैं, कितना करीब रहते हैं, ये सब कुछ सामने आ जाएगा और अचानक आपके लिए ये मुसीबत का सबब बन सकता है। बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। तुला राशि आपके लिए एक रास्ता रुक रुक कर खुलने जा रहा है लव लाइफ में। स्वास्थ्य के मामले में हड्डी की दिक्कत, चोट चपेट से कुछ टूट फूट हो सकती है। चौदह से अट्ठारह साल के जो बच्चे हैं, जो युवा हैं, उनके लिए स्कूटी से गिरने वगैरह की संभावना है, एक्सीडेंट की संभावना है। दिनांक ग्यारह, दिनांक अट्ठारह, दिनांक उन, अट्ठाईस, ये आपके लिए मार्च में उनतीस, अट्ठाईस, उनतीस चोट आदि से बचने की जरूरत रहेगी। बात करेंगे हम अप्रैल महीने की। तुला राशि 2020 1 अप्रैल को सूर्योदय मीन राशि में हो रहा है और नक्षत्र रहेगा आर्द्रा का द्वितीय चरण। मीन लग्न में सूर्य शुक्र वृषभ में रहेंगे और चंद्र राहु एक साथ मिथुन राशि में, जो कि तुला से नवम है। भाग्य प्रभावित होगा। अप्रैल महीना केतु धनु राशि में और शुक्र जो है वृषभ में है। बृहस्पति मंगल शनि ये मकर राशि में रहेंगे, जहां मंगल उच्च का है, शनि स्वग्रही है और बृहस्पति नीच का है। तीन दो दो नीच भंग राजयोग बन रहे हैं, दो दो दिव्य योग बन रहे हैं, जिसमें से एक रोचक योग है और एक शश योग है। तो अप्रैल महीना तुला राशि वालों के लिए ऐतिहासिक है पढ़ाई के मामले में। शिक्षा बिल्कुल बम बम चलेगी। व्यापार प्रभावित होगा, बिजनेस में दिक्कत आ सकती है, व्यापारिक दृष्टिकोण से कुछ समस्याएं गंभीर हो सकती हैं। अप्रैल महीने में कदम फूंक फूंक कर रखें, लोन आदि बिल्कुल टाल दीजिएगा, बड़े फैसले भी टाल देने हैं, पार्टनरशिप टूट सकती है। प्राइवेट सेक्टर के लिए समय अनुकूल रहेगा। चौथे भाव में आपके मंगल शनि बृहस्पति हैं, निवेश कर सकते हैं, जमीन जायदाद में निवेश कर सकते हैं, वाहन चेंज कर सकते हैं, बड़े फैसले ले सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में विदेश से अवसर मिल सकता है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए मिड के बाद 15 अप्रैल के बाद समय बहुत अनुकूल रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में तुला राशि वालों के लिए थोड़ा सा ईगो प्रॉब्लम क्लैश करेगा, बॉस के साथ नहीं बनने वाला है। नई जगह पहुंचेंगे ट्रांसफर होकर के, वहां पर विवाद की स्थिति पैदा हो जाएगी, जाते ही झगड़ा हो जाएगा। कुछ पुलिस केस वगैरह में भी उलझने की संभावना लग रही है। बहुत सावधानी बरतें, महिलाओं से सावधान रहें, चीट हो सकते हैं, ब्लेम लग सकता है। दाम्पत्य जीवन अप्रैल महीना तुला राशि विलक्षण रहेगा, बहुत समस्याएं नहीं रहेंगी। अष्टम में शुक्र की उपस्थिति एक दूसरे के प्रति प्यार बढ़ाएगा, स्नेह बढ़ाएगा, कहीं हिल्स वगैरह पे घूमने जा सकते हैं, ये आपके लिए बहुत सुकून भरा पल होगा। दिनांक 22 के बाद अप्रैल महीना आपके लिए ऐतिहासिक है। लव लाइफ, शादी की चर्चा भी अप्रैल महीने में कर सकते हैं। दिनांक 24 के बाद, 24 से 30 के बीच में कोई भी मंगल शनि छोड़ करके। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो फ्रैक्चर हाथों में हो सकता है, कंधे शोल्डर की प्रॉब्लम आ सकती है, बैक की प्रॉब्लम रहेगी और पेट से बहुत परेशान रहेंगे। उपाय हम बताएंगे। मई की चर्चा करते हैं। मई महीने में शिक्षा क्षेत्र में बताऊंगा मैं, पहले ग्रहों की स्थिति बता दें। मेष लग्न का उदय रहेगा मई महीना। लग्न में ही सूर्य और बुध उपस्थित रहेंगे, बुधादित्य योग जिसे कहते हैं। और 1 मई को सूर्य 17 डिग्री के हैं, बुध अस्त होकर के 12 डिग्री के, शुक्र 25 डिग्री के वृषभ राशि में रहेंगे।
मई महीने में। राहु मिथुन में, चंद्रमा कर्क में 19 डिग्री का अच्छा है, अच्छी पोजीशन पे है। केतु धनु राशि में, मंगल बृहस्पति शनि एज it is पिछले महीने की तरह, लेकिन मंगल जस्ट अबाउट टू चेंज है, मतलब 28 डिग्री का 1 मई को है, बस 4-6 दिन में मंगल चेंज कर जाएगा, कुंभ में प्रवेश होगा। नक्षत्र रहेगा आश्लेषा, प्रथम चरण बुध का नक्षत्र, बुध की महादशा में मई महीने का सूर्योदय। तुला राशि की चर्चा कर रहे हैं 2020 पढ़ाई। मई महीने में पढ़ाई के लिए बहुत अच्छी स्थिति पैदा हो रही है। कहीं बड़ी जगह पर जाकर के शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं, कोई बहुत बड़े बड़े समस्याओं को बिल्कुल यूँ चुटकियों में हल कर लेंगे। अनुकूलता आपके कदम चूमेगी, लाभ की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। एजुकेशन लोन वगैरह ले सकते हैं, विदेश जाकर पढ़ाई कर सकते हैं। व्यापार प्रभावित होगा, बिजनेस में रिस्क मत लीजिएगा, बड़बोलेपन से बचिएगा, निवेश के लिए कोई उकसा सकता है, आप संयत रहिएगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए थोड़ी सी प्रतिकूलता रहेगी। प्राइवेट सेक्टर में टफ सिचुएशन आ रहा है, प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छा नहीं है, मानसिक अशांति मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर में कुछ समस्याएँ अचानक से पैदा होंगी। प्राइवेट सेक्टर को बहुत संयत होकर के निभाने की आवश्यकता है। दिनांक 16 मई, दिनांक 21 मई, दिनांक 23 मई, 16, 21, 23 को प्राइवेट सेक्टर में रिस्क नहीं लेना है। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए प्रमोशन एकदम से अचानक हो सकता है। तुला राशि वालों के लिए सप्तम में सूर्य उच्च का है, थोड़ा सा एग्रेशन में अपने नियंत्रण रखिएगा। हो सकता है कि कहीं नई जगह पर आपके विरुद्ध षड्यंत्र अचानक से पैदा किए जाएं, वैसे तो आपका दबदबा रहेगा। दाम्पत्य जीवन मई महीना तुला राशि 2020, दाम्पत्य जीवन में गर्मी ज्यादा रहेगी, रिश्ता अचानक गर्मी की वजह से उबल सकता है। उच्च का सूर्य है तो 15 मई तक सावधान रहिए। 16 मई के बाद धीरे धीरे मामला शांत हो सकता है। ससुराल से रिश्ता संभालने की कोशिश ज्यादा ना करें, पति से मतलब रखें, पत्नी से मतलब रखें। लव लाइफ, शादी की बात फाइनल है। भाग्येश की महादशा में सूर्योदय आपके लिए ऐतिहासिक रहेगा, बड़ी बड़ी समस्याओं का चुटकियों में इलाज करेगा। आप मजबूत स्थिति में रहेंगे और स्वयं को साधने की कोशिश में कामयाब रहेंगे। ये आपके लिए बहुत सकारात्मक है। देखें तो चर्चा अगर हम करें तो ये एक दो स्थिति और आपको संभालने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में छाती की दिक्कत अर्थात हार्ट, ब्लड प्रेशर, शुगर दिनांक 16 के बाद शुरुआत में पांच और आठ के बीच में भी दिक्कत आ सकती है, बाईपास वगैरह अगर किसी का हुआ है, ब्लड इन्फेक्शन वगैरह भी थोड़ा सा हो सकता है। सावधान रहने की आवश्यकता, कोई बहुत चिंता भी लेकिन ना करिएगा। जून महीना एक जून 2020 दिन सोमवार को सूर्योदय हो रहा है। वृषभ लग्न का उदय है, सूर्य शुक्र लग्न में ही है, शुक्र वक्री हो चुका है इक्कीस डिग्री का एक जून को, और सत्रह तारीख सत्रह डिग्री के एक जून को सूर्य रहेंगे लग्न में ही। राहु बुध एक साथ मिथुन में आ चुके हैं, चंद्रमा कन्या राशि में बारह डिग्री के, केतु पांच डिग्री के धनु राशि में, शनि और बृहस्पति मकर में, मंगल प्रवेश हो चुका है उन्नीस डिग्री का एक जून को कुंभ राशि में। चंद्रमा हस्त नक्षत्र के प्रथम चरण में है जून महीने में तुला राशि वालों के लिए। अब बताते हैं कि 2020 जून का महीना तुला वालों के लिए क्या सौगात ला रहा है। सबसे पहले शिक्षा, शिक्षा का स्तर बढ़ेगा, शिक्षा क्षेत्र में आ रही बाधाएं दूर होंगी। दिनांक 10 के बाद आपकी स्थिति बहुत अच्छी होगी और जैसे सूर्य की संक्रांति होगी, मिथुन में आएगा सूर्य, बुधादित्य योग एक बार पुनः निर्मित होगा, आपके लिए कई और सौगात खोल देगा शिक्षा के मामले में। विदेश से भी अवसर मिल सकते हैं। व्यापारिक दृष्टिकोण से बहुत जल्दीबाजी आपके लिए घातक रहेगा। बिजनेस में रिस्क लेना भारी पड़ सकता है। रिस्क सेक्टर वाले जैसे शेयर है, सट्टे वाले हैं या कमोडिटी वाले हैं, ऐसे लोगों के लिए ये महीना बहुत अच्छा नहीं है। लॉस बढ़ सकता है अगर आप तुला राशि या तुला लग्न के हैं। व्यापार ध्यान दीजिएगा। जून महीना तुला राशि प्राइवेट सेक्टर, नौकरी में प्रमोशन है, महिला बॉस आपके लिए कई सौगात पैदा करेगी। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए वाहन का सुख मिल रहा है, मकान का सुख मिल रहा है, पूरे महीने आपका दबदबा बना रहेगा। दाम्पत्य जीवन में मन भटक रहा है, जून महीना भटकाव की तरफ इशारा करता है। लव लाइफ के लिए सावधानी बरतने की आवश्यकता है। नए प्रपोजल होल्ड पे रखिएगा, जून बीतने दीजिएगा, जुलाई में विचार किया जाएगा। लव लाइफ में रिस्क लेने की आवश्यकता नहीं है, जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल संयत रहें और शांति के साथ अपने लव लाइफ को स्मूथ चलने दीजिएगा। जून महीना तुला राशि 2020 स्वास्थ्य, आंखों की समस्या हो सकती है, बैक की प्रॉब्लम अचानक से बढ़ेगी, पांव में चोट, उल्टे पांव में चोट आदि की संभावना है, पैनक्रियाज, लीवर और किडनी की दिक्कत हो सकती है। ऑलरेडी अगर है तो एक्स्ट्रा केयर की आवश्यकता है। उपाय क्या करना है मैं बताऊंगा, थोड़ा सा धैर्य रखें। जुलाई महीने की चर्चा करते हैं। एक जुलाई 2020 दिन बुधवार, मिथुन लग्न का उदय, सूर्य बुध राहु मिथुन राशि में ही है, चंद्रमा तुला राशि में, बृहस्पति केतु धनु राशि में, शनि मकर राशि में, मंगल मीन में प्रवेश कर चुके हैं और शुक्र वृषभ राशि में 12 डिग्री का जुलाई महीना बुधवार का सूर्योदय है और चंद्रमा विशाखा नक्षत्र के प्रथम चरण में है, लिहाजा बृहस्पति की महादशा में सूर्योदय हो रहा है।
तुला राशि वालों के लिए शिक्षा के क्षेत्र में स्थिति अच्छी नहीं है। शिक्षा के क्षेत्र में समस्याएं गंभीर रहेंगी। पढ़ाई बहुत सोच समझ कर करिएगा जिससे मेंटेन रहे। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में दिक्कत दूर हो जाएगी। बहुत मस्त बिजनेस करेंगे, दिमाग लगाएंगे, मुनाफा बढ़ेगा। जुलाई महीना तुला राशि 2020 प्राइवेट सेक्टर, नई नौकरी के प्रयास दिनांक 10, दिनांक 16, दिनांक 22 सफल है। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए ईगो परेशान करेगा, बॉस के साथ विवाद हो सकता है, धन के लेन देन में फंसाए जा सकते हैं। पूरे महीने कमोबेश स्थिति यही रहेगी। कोर्ट कचहरी से कुछ जीत की उम्मीद मंगलवार को पूरे महीने बन सकती है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए और दाम्पत्य जीवन, पहले लव लाइफ की स्थिति तो मैं बताऊंगा। दाम्पत्य जीवन में तुला राशि वालों के लिए मुश्किलें आ रही हैं। मन भटक रहा है, मुझे पता है, क्योंकि चंद्रमा राशि में ही बैठा है। तो तुला राशि जुलाई महीना भटकाव को रोके, पति पत्नी दोनों रोके, जो भी तुला राशि के हैं, अपनी मैरिड लाइफ पर ध्यान दें, जिससे आपकी दाम्पत्य जीवन में किसी तरह की दिक्कत ना आने पाए। तारीखें जो संभलने वाली हैं वो सात, अट्ठारह, छब्बीस जुलाई महीना। लव लाइफ की स्थिति, शादी की बात फाइनल हो सकती है। माता पिता का सानिध्य लें, जितना हो सके अपने आप को झुका कर रखें। बड़े फैसले टालने होंगे, बड़ों की सलाह लेते रहिएगा, लव लाइफ स्मूथ रहेगा। अगस्त महीना बताऊंगा, लेकिन स्वास्थ्य बता देते हैं। हेल्थ वाइज बैक की स्थिति सुधर जाएगी, जोड़ों का दर्द ठीक हो जाएगा, आंख और पेट से इस महीने आपको परेशानी हो सकती है। अगस्त महीना तुला राशि, कर्क लग्न का उदय है, चंद्र बृहस्पति केतु एक साथ धनु राशि में है, शनि वक्री हो चुके हैं मकर राशि में, मंगल मीन राशि में 24 डिग्री के, बुध राहु शुक्र मिथुन राशि में। चंद्रमा मूल नक्षत्र के चतुर्थ चरण में है, केतु की महादशा में सूर्योदय हो रहा अगस्त महीने का, पढ़ाई कंफ्यूज करेगा। इस महीने आपको कोई भी बड़ा फैसला नहीं लेना है रिलेटेड टू education. व्यापार की स्थिति अच्छी रहेगी, कमोबेश धन आता रहेगा। दिनांक 16, दिनांक 24, इस बीच में कोई मेजर लाभ हो सकता है, बड़ा कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है। तुला राशि अगस्त महीने की स्थिति प्राइवेट सेक्टर के लिए नई नौकरी की तलाश को रोक दीजिएगा। जहां पर है यहां पर कई षड्यंत्र सामने आ सकते हैं, कोई लड़की फंसा सकती है। दिनांक 4 अगस्त, दिनांक 12 अगस्त, दिनांक 14 अगस्त, दिनांक 26 अगस्त, सावधान रहिएगा। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए स्थिति बहुत अच्छी है, आप पर लोगों का भरोसा बढ़ेगा। हो सकता है कि कोई बड़ा फैसला आपको लेना पड़े और बॉस आपसे प्रसन्न रहेंगे। सरकारी नौकरी में प्रमोशन के चांसेस 22 दिनांक 28 को संभव लग रहा है। ट्रांसफर फिलहाल अगस्त में संभव नहीं है, वैसे तो प्रयास और पैरवी की जा सकती है।
दाम्पत्य जीवन की स्थिति सुधार की तरफ है, शक थोड़ा थोड़ा सा कम होगा। दिनांक 12 के बाद स्थितियां बहुत अच्छी रहेंगी अगस्त महीने में। स्वास्थ्य के मामले में आंख, पेट की समस्या हो सकती है, बैक की प्रॉब्लम ठीक रहेगी, नजला जुकाम कुछ ज़्यादा परेशान करेगा, डेंगू वगैरह की शिकायत 50 प्लस वाले एज वाले लोगों को देखना पड़ेगा। अब बताते हैं सितंबर महीने की स्थिति। सितंबर जबरदस्त जाएगा, सितंबर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। सिंह लग्न का उदय है, सूर्य बुध लग्न में ही रहेंगे, बृहस्पति केतु धनु राशि में, शनि वक्री होकर के 2 डिग्री के मकर राशि में, चंद्रमा कुंभ राशि में 1 डिग्री के, मंगल मेष राशि में 3 डिग्री के, राहु मिथुन में 2 डिग्री के, शुक्र कर्क राशि में 0 डिग्री के। नक्षत्र रहेगा धनिष्ठा तृतीय चरण, मंगल का नक्षत्र है। स्थितियां आपके लिए क्या पैदा हो रही हैं अब मैं ये बताता हूं। सितंबर महीने में पढ़ाई की स्थिति बिल्कुल अच्छी रहेगी, पढ़ाई में कोई दिक्कत नहीं आएगी। कहीं नई जगह पर एडमिशन ले सकते हैं, मकान पीजी वगैरह चेंज कर सकते हैं। 22 के बाद स्थिति बहुत अच्छी होगी। व्यापार के लिए रिस्क लेना भारी पड़ेगा, बिजनेस थोड़ा सा रुक सकता है, फंस सकता है, किसी के बहकावे में मत आइएगा। पार्टनरशिप 12 के बाद टूट सकता है। लोन वगैरह व्यापार के लिए लिया जा सकता है दिनांक 24 के बाद। सितंबर महीना प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए नौकरी में गुस्से के कारण दिक्कत आएगी, छोड़िएगा मत, नहीं तो रह जाएंगे। अक्टूबर बताऊंगा क्या जाएगा। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए बहुत अच्छी स्थिति है, धन का लाभ, मकान का लाभ, मित्रों का, दोस्तों का लाभ, आउट ऑफ टर्न प्रमोशन पूरे महीने बना रहेगा। सितंबर महीना दाम्पत्य जीवन टफ सिचुएशन आएगा, लेकिन 6 सितंबर के बाद संभाल लेंगे आप। बड़े बुजुर्गों का हस्तक्षेप 11 सितंबर के बाद करवाना बहुत शुभ रहेगा। एक दूसरे से दूरी ना बनाए तो बेहतर है। लव लाइफ सुधार की तरफ है, शादी की चर्चा रुक जाइए, अभी इस महीने टाल दीजिएगा। मिलना जुलना इस महीने कम करिएगा, खास तौर पर 26 तारीख बहुत सेंसिटिव डेट है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो ब्लड संबंधी कुछ दिक्कत तो थी, आज पेट की दिक्कत भी हो सकता है सितंबर महीने में बढ़ जाए। चोट वगैरह कोई बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं है, लेकिन वाहन चलाते समय सावधानी बरतने की आवश्यकता है। अक्टूबर महीना शनि की महादशा में सूर्योदय, पढ़ाई के मामले में थोड़ा सा टफ सिचुएशन रहेगा, शिक्षा रुक सकती है, शिक्षा में दिक्कत आ सकती है, कोई दोस्त गद्दारी कर सकता है, मतलब धोखा दे सकता है, जिससे मानसिक परेशानी रहेगी। अक्टूबर 2020 तुला राशि, व्यापार बिजनेस में बहुत समस्याएं नहीं है, व्यापारिक दृष्टिकोण से लाभ के अवसर बनेंगे। व्यापार में कोई बड़ा फैसला लिया जा सकता है, पूरे महीने यही स्थिति रहेगी। साझा टूटेगा दिनांक 24 के बाद। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए समय अनुकूल रहेगा, नई नौकरी की संभावनाएं हैं। पूरे महीने इंटरव्यू के लिए कॉल पे कॉल आता रहेगा, खास तौर पर 14 और 26 को।
गवर्नमेंट सेक्टर के लिए प्रमोशन के चांसेस फिलहाल इस महीने में नहीं दिखाई देते हैं, हो जाता है तो मतलब अनएक्सपेक्टेड रहेगा। षड्यंत्र का पर्दाफाश होगा, लाभ के अवसर बनेंगे, महीना अच्छा बीतेगा। अक्टूबर महीना तुला राशि 2020 दाम्पत्य जीवन जबरदस्त है, घूमने टहलने का पक्का प्रोग्राम बनेगा, कहीं हिल्स पे जा सकते हैं। दिनांक 16, दिनांक 22, दिनांक 28 जबरदस्त रहेगा, हर तरह से शुभता मिलेगी, हर धराशायी होगा जो भी दुश्मन रहेगा। लव लाइफ थोड़ा सा टफ रहेगा, ब्रेकअप के चांसेस 20 को है, 26 को है, सावधान रहिएगा। स्वास्थ्य के मामले में हार्ट और हड्डियों की दिक्कत हो सकती है, बाकी कोई समस्या नहीं आएगी। नवंबर महीना जबरदस्त उछाल रहेगा, शुभता मिलेगी, शिक्षा में लाभ होगा। तुला का सूर्य और बुध आपकी राशि में है, अपयश मिल सकता है, शिक्षा क्षेत्र में ध्यान दीजिएगा। अपयश मतलब पढ़ाई तो ठीक है, लेकिन कोई इधर उधर लाग लपेट का हो सकता है। व्यापार की स्थिति बहुत अच्छी नहीं रहेगी, लेकिन अगर विदेश से कुछ व्यापार आप कर रहे हैं तो उसके लिए स्थिति अच्छी रहेगी, बिजनेस में वहां से आपको लाभ मिल सकता है। प्राइवेट सेक्टर के लिए अवसर कई बनेंगे, खासतौर पर 16 नवंबर के बाद। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए कुछ नोक झोंक बढ़ सकता है बॉसेस के साथ, इस बीच छुट्टियां ज्यादा लेंगे तो बेहतर रहेगा। 18 नवंबर के बाद समय अनुकूल होगा। दाम्पत्य जीवन में बहुत अच्छा रहेगा, पुत्री रत्न की प्राप्ति संभव है अगर प्रेगनेंसी होगी, लाभ के अवसर बनेंगे, पारिवारिक सौहार्द बना रहेगा, समय अनुकूल रहेगा। लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल हो सकती है, उस पर आपको ध्यान देना होगा। पूरे महीने स्थिति यही रहेगी, ज़्यादा घूमने टहलने और साथ रहने की आवश्यकता नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, नेक की प्रॉब्लम और हड्डियों की दिक्कत बढ़ रही है, हार्ट की प्रॉब्लम दूर रहेगी। चलते चलते बात कर लेते हैं दिसंबर महीने की। 1 दिसंबर 2020 मंगलवार का दिन, चंद्रमा की महादशा, रोहिणी नक्षत्र के चतुर्थ चरण में चंद्रमा, सूर्य बुध केतु वृश्चिक राशि में सूर्योदय। सूर्य बुध केतु वृश्चिक में ही रहेंगे। पढ़ाई जबरदस्त है, शिक्षा में कोई दिक्कत नहीं आएगी, नई जगह एडमिशन हो सकता है, कोई मित्र बहुत करीब से मदद करेगा। व्यापार प्रभावित होगा। दिनांक 6, दिनांक 12, दिनांक 24 व्यापार रिस्क में रहेगा। रुपया पैसा ब्लॉक हो सकता है, बड़ा ऑर्डर कैंसिल हो सकता है, दूसरे के बहकावे पे निवेश न कर दीजिएगा। दिसंबर महीना तुला राशि 2020 प्राइवेट सेक्टर, नए वाहन की संभावनाएं बन रही हैं, नया वाहन ले सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में चेंज मत करिएगा इस महीने में। गवर्नमेंट सेक्टर में कई बड़े परिवर्तन होने जा रहे हैं, मकान भी चेंज हो सकता है 12 दिसंबर के पहले पहले, और संभव यह है कि कोई मित्र बहुत करीब से मदद करेगा। दाम्पत्य जीवन के लिए टफ सिचुएशन रहेगा। चंद्र राहु की युति है छठे भाव में, अष्टम भाव में, ये आपके लिए मुश्किलें पैदा करेगा। थोड़ा सा पत्नी से दब के रहने की कोशिश करें अगर आपकी राशि तुला है, और तुला राशि की महिलाएं पति से दब के चलाएं, रिश्ता चलाना है। बच्चों का सौहार्द बना रहेगा, 22 से 26 दिन अच्छा रहेगा, इसमें मान मनोबल कर लीजिएगा। लव लाइफ में स्थितियां बहुत सामान्य नहीं है।
लव लाइफ में टफ सिचुएशन आ रहा है, ब्रेकअप की कई अवसर मिलेंगे। ज्यादा तेज बोलना आपके लिए भारी पड़ेगा। दिनांक 17, दिनांक 24, दिनांक 30 मिलने जुलने की कोशिश न करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आंख और पेट से परेशान रहेंगे। धन की स्थिति थोड़ा सा खर्च ज्यादा बढ़ रहा है और कुछ अकस्मात नुकसान हो सकता है दवाओं पर, ऑपरेशन आदि की नौबत आ सकती है 25 के बाद। बहुत बहुत शुक्रिया। तुला राशि वालों के लिए पूरे वर्ष का हाल हमने बता दिया, माह वाइज और बहुत विस्तार से बताया है। लगभग 30 मिनट का कार्यक्रम करता हूं जिससे आपको ज्यादा से ज्यादा फायदा मिले। अब मैं बता दूं आपको 22 से 26 फटाफट मिलने के लिए आप कोशिश कर लीजिएगा गाजियाबाद में, और 29-30 टांडा अंबेडकर नगर, 10, 11, 12 जनवरी सूरत आ रहे हैं। किसी भी नंबर पर सूरत अपॉइंटमेंट लिख करके भेज दीजिए। और हाँ, सूर्य ग्रहण स्पेशल अनुष्ठान की जानकारी इस कार्यक्रम के लास्ट में ले लीजिएगा। उपाय क्या करना है, तुला राशि वाले 2020 में जितना हो सके गौ सेवा करें, जिससे बहुत सारे दोषों से बच सकें। गौ सेवा, नो नॉनवेज नो पत्थर, याद रहेगा ना। थैंक यू सो मच। नमस्कार, श्री कृष्णा, जय श्री राधे।